आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बिना पनीर, बिना मावा, बिना घी, बिना गैस जलाए इंस्टेंट मिठाई की रेसिपी जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा।
hello friends, मैं हूँ प्रियंका और Priyanka's masala zone में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
इस मिठाई को बनाने के लिए हमने यहाँ लिया है एक पैकेट गुड्डे बिस्किट का। आप इसकी जगह कोई भी बिना क्रीम वाली मीठा बिस्किट का यूज कर सकते हैं, चाहे आप पार्ले जी ले लीजिए, मैरीगोल्ड ले लीजिए, वो मीठा होना चाहिए और बिना क्रीम का होना चाहिए। तो इस गुड्डे बिस्किट को हम इस बोल में निकाल लेंगे। तो पूरा यहाँ मैंने एक पैकेट बिस्किट लिया है और इसे हमें हाथों से क्रश करना है। गुड्डे बिस्किट में ऑलरेडी बटर होता है, ड्राई फ्रूट्स होता है, तो इसलिए हमें इसमें घी या बटर या फिर ड्राई फ्रूट्स का ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इसमें अच्छा फ्लेवर होता है। बस इसे हम हाथों से इस तरह से क्रश करेंगे और ग्राइंडर जार में डालते जाएंगे। इसे हमें बेसिकली फाइन पाउडर बनाकर रेडी करना है। तो देखिए इस तरह से हमने पहले इसे हाथों से क्रश कर लिया ताकि हमें ग्राइंडर जार में चलाने में कोई दिक्कत ना हो और ये फाइन पाउडर बनकर रेडी हो जाए। तो अब हम इसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसका फाइन पाउडर बनाकर रेडी कर लेंगे। जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इंस्टेंट पाँच मिनट में इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। यहाँ देखिए हमारा फाइन पाउडर बनकर रेडी है। अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसी जार में हमें यूज करना है चीनी। चीनी को अभी हमें पाउडर बनाकर रेडी करना है। तो यहाँ हमने एक कप लिया है, छोटा कप लिया है, इसमें चार चम्मच चीनी आता है। तो इसी कप से हम मेजर करके इसमें चीनी का यूज करेंगे। तो यहाँ ये यदि चम्मच से नापिएगा तो ये चार चम्मच चीनी आएगा और इसका भी हम पाउडर बनाकर रेडी कर लेंगे और बिस्किट वाले पाउडर में इसे डाल देंगे। गुड्डे बिस्किट ऑलरेडी मीठा होता है तो हमने यहाँ ज़्यादा चीनी का यूज नहीं किया है, बस चार चम्मच चीनी का यूज किया है। जिस चम्मच से हमने चीनी को मेजर किया था उसी चम्मच से हम मेजर करेंगे मिल्क पाउडर को भी और हमें चार चम्मच मिल्क पाउडर का इसमें यूज करना है। तो यहाँ हमने चार चम्मच मिल्क पाउडर भी डाल दिया है। अभी हम इसमें डालेंगे दूध। तो दूध हमें केवल इसे मिक्स करने के लिए यूज करना है, तो जितना दूध का रिक्वायरमेंट होगा उतना ही हम इसमें यूज करेंगे। तो एक साथ पूरा दूध नहीं डालें, नहीं तो ये बैटर जो है वो गीला हो जाएगा। हमें इसका जो मिक्सचर बनाना है बिल्कुल टाइट ही रखना है, तो इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा दूध डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। तो पहले देखिए हम सारे मिश्रण को इस तरह से मिक्स कर लिए, उसके बाद थोड़ा-थोड़ा इसमें दूध डालेंगे और मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ जो हमारा मिश्रण है केवल दो चम्मच दूध का ही यूज हुआ है, क्योंकि इस जो मेजरमेंट कप है ना उसमें चार चम्मच ही पानी या फिर कोई भी चीज़ आता है। तो यहाँ दो चम्मच यूज हुआ है और दो चम्मच के करीब हमारा दूध बच गया है। तो केवल दो चम्मच ही यहाँ दूध का यूज करें और हमारा जो ये मिक्सचर है बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया है। तो इसे और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की भी ज़रूरत नहीं होती है, फटाफट से ये बनकर रेडी हो जाता है। तो चलिए अब हम इसे सेट करेंगे। सेट करने के लिए हमने इस तरह का कंटेनर लिया है। आप कोई भी डब्बा, प्लेट, थाली का यूज कर सकते हैं इसकी जगह। और इसे हमें ग्रीस कर लेना है। तो ग्रीस के करने के लिए आप बटर या फिर घी से इस तरह से कर ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने घी से इसे ग्रीस कर लिया है चारों तरफ से, ताकि जब हम इसमें मिक्सचर को डालें तो वो ईजिली सेट हो जाए और जब हम डीमोल्ड करें तो आसानी से निकल जाए। तो यहाँ मैंने इसे ग्रीस कर लिया है। अभी हमें इसमें यूज करना है कुछ ड्राई फ्रूट्स का, ताकि वो खाने में भी टेस्टी लग सके और देखने में भी वो अच्छा लगता है। तो यहाँ हमने कुछ बादाम लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ड्राई फ्रूट्स का यूज कर सकते हैं। यहाँ मैंने कुछ गुलाब की ताज़ी पंखुड़ियों का यूज किया है, जिसे सीजर की मदद से लंबाई में कट कर लिया है। उसके बाद हम इस मिक्सचर को इसमें डाल देंगे और अच्छे से चम्मच की मदद से टैप टैप करके इसे सेट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए हम इसे सेट कर लेते हैं। इसे हमें एक घंटे के लिए फ्रीज में रखना है ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो चलिए यहाँ हमारा सेट हो गया है। अब हम इसे एक घंटे के लिए फ्रीज में रख देते हैं। यहाँ एक घंटे के बाद हमने इसे निकाला है। तो ये बहुत अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो इसके लिए आप कंटेनर को इस तरह से दबाकर प्रेस कर लीजिए ताकि ये इजीली निकल सके। अब हम इसके ऊपर कोई प्लेट रखेंगे और इसे ऊपर से टैप टैप करते हुए निकाल लेंगे। यहाँ देखिए ये बहुत अच्छे से निकल गया है और बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो इसमें हमें बिल्कुल ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं होती है और ये फटाफट से बनकर रेडी हो जाता है। अब आप इसे अपने मनचाहे शेप में कट कर लीजिए। तो यहाँ मैं इस तरह से इसे कट कर रही हूँ। तो देखा, बहुत ही जल्दी बिना गैस जलाए, बिना ज़्यादा सामान यूज किए ये बनकर रेडी हो जाता है। तो आप भी इस रेसिपी को फटाफट से बनाइए। जब भी कुछ मीठा खाने का मन करे तो फटाफट से इसे बनाकर बच्चों को खिला सकते हैं। यहाँ देखिए हमारा ये जो मिठाई है बहुत ही प्यारा बनकर आया है, बहुत ही टेस्टी है और देखने में भी आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत लग रहा है। तो बस इसे मनचाहा शेप में हम इसे कट करेंगे।
और बस इसे इस तरह से आप सर्व कीजिए। तो है ना बिल्कुल आसान। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और मेरी रेसिपी यदि आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन को हिट करना ना भूलिए। फिर मिलेंगे किसी और रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।